Hello everyone, welcome to Amazon Academy. So students, आज जो हम टिप्स डिस्कस करेंगे that will be based on the topic general organic chemistry, और इसमें हम उन कंपाउंड्स की बात करेंगे जिनमें हमें ब्रिज हेड कंपाउंड्स या ब्रिज हेड इंटरमीडिएट्स मिलते हैं। तो ब्रिज हेड का मतलब क्या होता है, सबसे पहले वो हम बात करते हैं। There are various compounds which are known as bridging compounds, ठीक है। तो Bridging कंपाउंड्स क्या होते हैं उसके बारे में हम बात करें। जैसे कि हमारे पास एक साइक्लिक कंपाउंड है साइक्लोहेक्सेन। अब इसमें क्या है कि it's a monocyclic compound, लेकिन अगर हम एक और साइक्लिक रिंग यहाँ पे बना दें, लाइक मैंने इसको क्या किया, यहाँ से ज्वाइन कर दिया, ठीक है। तो यहाँ से ज्वाइन करने से मैं देख पा रहा हूँ कि मेरे पास दो साइक्लिक रिंग हो गई, एक लेफ्ट वाली हो गई और एक राइट वाली हो गई। तो ऐसे कंपाउंड्स कहलाते हैं Bridging कंपाउंड्स। और इन पोजीशंस पे जहां पर ये जुड़े रहते हैं, ये क्या होती है, एक्चुअल पोजीशंस हैं जो दोनों साइक्लिक रिंग के लिए कॉमन है। Sometimes these positions are known as bridge head positions. These positions are known as bridge head positions. Bridge head positions. अब ब्रिज हेड पोजीशंस वो हैं जो कभी भी एक प्लेन में नहीं आ सकती। मतलब जो भी बॉन्ड्स उस एटम से, जो जिस एटम की मैं बात कर रहा हूं यहां की, तो ये जो पोजीशन है ये ब्रिज हेड है, और इस पोजीशन पर जो भी बॉन्ड्स कनेक्टेड होंगे इससे, वो कभी भी क्या होंगे, ये कभी भी एक प्लेन में नहीं आ सकते। फॉर एग्जाम्पल मैं इसको थोड़ा और डिटेल में ले जाऊं तो ये कंपाउंड कुछ इस तरीके का है, ओके, इस तरीके का कंपाउंड है। अब इस तरीके के कंपाउंड में देखो कि ये तीनों जो बॉन्ड्स हैं ये एक प्लेन में नहीं आ सकते, ठीक है। और ऐसी जो पोजीशंस होती हैं वो काफ़ी क्रिटिकल होती हैं, किन के लिए काफ़ी क्रिटिकल होती है, कार्बोकेटायन के लिए और अल्कीन के लिए, क्योंकि कार्बोकेटायंस प्लेनर होते हैं और अल्कीन्स, अल्कीन्स भी क्या होते हैं, प्लेनर होते हैं। और प्लेनर कंपाउंड्स के लिए ज़रूरी है कि जो बॉन्ड्स हैं वो सारी की सारी क्या हो, एक प्लेन में आ जाए। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें यहाँ पर, तो अगर हमारे पास यहाँ पर क्या रहता, एक कार्बोकेटायन रहता, तो कार्बोकेटायन की जो प्रॉपर्टी होती है स्टूडेंट्स वो होती है कि ये जनरली sp2 hybridized होते हैं और ये प्लेनर भी होते हैं, ठीक है। तो sp2 hybridized होते हैं जनरली और ट्राइगोनल प्लेनर होते हैं। अब अगर मान लीजिए कि ये तीनों बॉन्ड्स एक प्लेन में ना आ पाए, ठीक है, C X bond, C Y bond और सी जेड बॉन्ड, तो ऐसा कार्बोकेटायन क्या होगा, हाईली हाईली अनस्टेबल होगा, क्योंकि ना तो वो प्लेनर हो पाएगा, और अगर प्लेनर नहीं हो पाएगा तो sp2 hybridization कैसे हो पाएगा, ठीक है, it will be difficult, it will be highly unstable. So अगर हमारे पास ऐसा कंपाउंड रहता है जो अभी हमने डिस्कस किया, और यहां पर हम कैटायन बना देते हैं। तो स्टूडेंट्स आप देख रहे होंगे कि कार्बन एटम पर जो तीन बॉन्ड्स हैं वो ऐसे एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं। मतलब हम ये बोल सकते हैं कि इन तीनों बॉन्ड्स के बीच में एंगल 120 डिग्री नहीं हो सकता है, हाइब्रिडाइजेशन स्टेट sp2 नहीं हो सकता है, और इनको बेंट शेप भी बोल सकते हैं या पिरामिडल शेप भी बोल सकते हैं। तो ऐसे कार्बोकेटायन क्या होंगे, हाईली अनस्टेबल होंगे, हाईली अनस्टेबल। तो स्टूडेंट्स अगर आपको दिक्कत लग रही है सोचने में तो मैं क्या कहता हूं, आप एक काम करो, आप एक लाइन खींच लीजिए और इस लाइन के आप देखो सारे के सारे बॉन्ड एक तरफ चलेगा, जबकि यहां पर जो कार्बोकेटायन है, अगर मैंने एक लाइन यहां खींची तो दो बॉन्ड एक तरफ है, एक बॉन्ड ऊपर की तरफ है, और ऐसे केस में यहां एंगल कितना आ सकता है, 120 डिग्री आ सकता है। सो मैं ये देख पा रहा हूं यहां पर कि इस कार्बन एटम का हाइब्रिडाइजेशन स्टेट sp2 हो जाए, ये पॉसिबल नहीं है, ज्योमेट्री ट्राइगोनल प्लेनर पॉसिबल नहीं है, और एंगल 120 डिग्री पॉसिबल नहीं है। तो मैं ये कहूँगा कि ये कार्बोकेटायन हाईली अनस्टेबल है, और ऐसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आ जाएं which of the following carbocation does not exist और हाईली अनस्टेबल, तो उसमें हमें ये पकड़ना है कि इस तरह की कार्बोकेटायन एग्जिस्ट नहीं करते हैं। ऐसी पोजीशंस को हम लोग बोलेंगे ब्रिज हेड पोजीशन, ठीक है। इस पोजीशन को जिसमें 120 डिग्री एंगल पॉसिबल नहीं है, इसको हम बोलेंगे bridge head, bridge head position. So this is bridge head position, okay. तो carbocations and alkenes are highly unstable at bridge head position, ठीक है। तो पहले हमने बात कर ली कार्बोकेटायन की, अब हम बातचीत करते हैं अल्कीन की। तो अल्कीन की अगर हम बात करें, अल्कीन का भी जो ज्योमेट्री होगा that will be like this. मान लीजिए मैंने एक बहुत सिंपल अल्कीन बना दिया, तो यहाँ पे कार्बन का हाइब्रिडेशन स्टेट sp2 है, और sp2 होने के कारण क्या होगा, इसकी ज्योमेट्री भी क्या होगी, ट्राइगोनल प्लेनर होगी। मतलब कार्बन से निकलने वाले जो बॉन्ड्स हैं ये, ठीक है, एक ये बॉन्ड, एक ये बॉन्ड, एक ये bond, they will be in one plane, sp2 hybridization होगा, और ज्योमेट्री क्या होगी इसकी, ट्राइगोनल प्लेनर। अब देखो स्टूडेंट्स, अभी हमने बात करी थी इस कंपाउंड पर मैंने इस पोजीशन पर पॉजिटिव चार्ज बना के कार्बोकेटायन बना दिया था, इंटरमीडिएट बना दिया था। अब मैं दूसरा एग्जांपल ले रहा हूं, इस मॉलिक्यूल में मैंने अल्कीन बना दिया। अब देखो क्या इस कार्बन एटम का हाइब्रिडेशन स्टेट sp2 हो सकता है। आप देखो इस कार्बन से निकलने वाला डबल बॉन्ड इस डायरेक्शन में जा रहा है, ये बॉन्ड इस डायरेक्शन में जा रहा है, ये बॉन्ड इस डायरेक्शन में जा रहा है, तो कभी भी इनके बीच में एंगल 120 डिग्री नहीं हो सकता है, और नहीं हो सकता है तो ये जो पोजीशन है इसको हम बोलते हैं ब्रिज हेड पोजीशन।
So this position is known as bridge head. और ब्रिज हेड पोजीशन पर ये पर्टिकुलर ज्योमेट्री sp2 hybridisation exist नहीं कर सकता है। इसीलिए हमने यहाँ लिखा हुआ है कि carbocation and alkenes are highly unstable at bridge head position. इससे काफी सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं और कुछ क्वेश्चंस के बारे में हम लोग डिस्कशन करते भी हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 1, अब इसके कई सारे सब पार्ट हैं, कई सारे कार्बोकेटायन यहाँ दिए हुए हैं और आपको ये पहचानना है कि कौन से कार्बोकेटायन स्टेबल हैं और कौन से नहीं है। और इसमें आप देखो कि ये कार्बोकेटायन ब्रिज हेड पर है या नहीं है। मैं अगर इस क्वेश्चन को सॉल्व करूं तो मैं ये देखूंगा कि इस पॉजिटिव चार्ज पर मैंने एक लाइन खींची और मैं देखूंगा कि सारे के सारे बॉन्ड एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं और एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं तो क्या होगा, ये ट्राइगोनल प्लेनर ज्योमेट्री नहीं अज्यूम कर पाएगा। तीनों बॉन्ड एक डायरेक्शन में जाने का मतलब यह है कि 120 degree angle is not possible. So ये ब्रिज हेड पोजीशन है और ऐसे कार्बोकेटायन एग्जिस्ट कर जाएं ये हो नहीं सकता। और ऐसे क्वेश्चंस अब आप लोग गलत करें ये मैं होना नहीं दूंगा। इसमें देखो क्वेश्चन नंबर 2 में अगर हम कार्बोकेटायन को देख रहे हैं तो हमें केवल दो ही बॉन्ड दिखाई दे रहे हैं, तो आप एक बॉन्ड ऐसे और बना लो, अब तीन बॉन्ड हो गए और ये तीन बॉन्ड अब ब्रिजहेड पोजीशन पर दिख नहीं रहे हैं। क्यों नहीं दिख रहे हैं? क्योंकि यहां एंगल 120 डिग्री हो सकता है और हो सकता है तो ये एग्जिस्ट करेगा और हम ये बोल सकते हैं कि ये कार्बोकेटायन ब्रिजहेड पोजीशन पर नहीं है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, अभी देखो ये पॉजिटिव चार्ज कार्बन पर है, आप एक लाइन खींच लो, आप देख रहे हो सारे के सारे बॉन्ड एक ही डायरेक्शन में आ गए, मतलब यहां पर भी इन तीनों बॉन्ड्स के बीच में 120 डिग्री एंगल आ जाए ये हो नहीं सकता और इसीलिए ये कार्बोकेटायन भी एग्जिस्ट नहीं करेगा, ये भी क्या है, ब्रिज हेड पोजीशन पर है। तो स्टूडेंट्स फोर्थ क्वेश्चन मेरे ख्याल से आप लोग अब खुद सोच लिया होगा आप लोगों ने कि कार्बोकेटायन एग्जिस्ट करेगा या नहीं करेगा। ठीक है, आप देखो इस क्वेश्चन में हम देख रहे हैं कि ये हमने बॉन्ड बनाया और ये बॉन्ड बनाया, देखो दो बॉन्ड्स इस डायरेक्शन में, एक उसी में आ गया। या अगर आप इसको थोड़ा और डिटेल में बनाएं तो कुछ ऐसा ही दिखाई देगा, तीनों 120 डिग्री एंगल पर है, sp2 hybridised trigonal planar है, तो ये कार्बोकेटायन एग्जिस्ट कर सकता है और ये ब्रिजहेड पोजीशन पर नहीं है। ठीक है, ये क्वेश्चन फिफ्थ नंबर का जो है वो रिपीट हो गया, मगर एक काम ये हम कर सकते हैं कि इस तरह के और भी जो क्वेश्चंस हैं जो पूछे जा सकते हैं वो हम डिस्कस कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं इसको ऐसे चेंज कर देता हूँ। अब देख रहे हो कि हमने इस बॉन्ड को ऐसे बना लिया, ऐसे बना लिया, देखो तीनों बॉन्ड्स एक डायरेक्शन में आ गए, एक डायरेक्शन में आ गए तो क्या होगा, ये भी तीनों बॉन्ड्स प्लेन में एग्जिस्ट नहीं कर सकते हैं और ये भी ब्रिजहेड पोजीशन है और ये कार्बोकेटायन भी एग्जिस्ट नहीं कर सकता है। ठीक है, ब्रिजहेड पोजीशन पर है। तो ये हमारी टिप्स थी, tips to answer problems based on the stability of the bridging compounds and also intermediates using Bredt's rule. So Bredt's rule ये कहता है कि carbocation and alkenes are highly unstable at bridge head positions. अब हम कुछ क्वेश्चंस अल्कीन के लिए भी डिस्कस कर लेते हैं। आप देखोगे इस पोजीशन में जहां पर ये डबल बॉन्ड दिया हुआ है, आप एक लाइन खींचोगे तो यूल फाइंड सारे बॉन्ड्स एक डायरेक्शन में आ गए, और ऐसे क्वेश्चंस में भी या ऐसे प्रॉब्लम्स में भी अल्कीन का एग्जिस्टेंस पॉसिबल नहीं है। This is also a bridge head position. Similarly देखो आप यहाँ पर ये सारे बॉन्ड एक डायरेक्शन में आ गए हैं, यहाँ पर भी पॉसिबल नहीं है। क्वेश्चन नंबर थ्री इजी है। आप देखो यहाँ पर अल्कीन की जो पोजीशन है वो बीच में है, हाइब्रिडाइजेशन स्टेट sp2 है, ट्राइगोनल प्लेनर ज्योमेट्री है, ठीक है। तो आप देखोगे कि ये तीनों बॉन्ड्स 120 डिग्री एंगल बना सकते हैं, ट्राइगोनल प्लेनर बन सकते हैं, sp2 बन सकते हैं, तो ये अल्कीन एग्जिस्ट कर सकता है, ये ब्रिज हेड पोजीशन पर नहीं है, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन की बात करें, फोर्थ क्वेश्चन में आप जो वैलेंसीज नहीं दिख रही हैं कार्बन की उनको बना लीजिए। मतलब इस अल्कीन को मैं अलग से अगर बना करके देखूं तो दो एच मुझे यहाँ दिखाई देंगे, दो कार्बन मुझे यहाँ दिखाई देंगे। अब आप देखो इस अल्कीन में ट्राइगोनल प्लेनर ज्योमेट्री हो सकती है, ये ब्रिज हेड पोजीशन पर नहीं है और ये एग्जिस्ट कर सकता है। Question number five is also very similar to question number four. वो हमने बनाने का जो तरीका है वो ऐसा है, अगर मैं इसको बीच वाले को कंसीडर करता हूँ अल्कीन को, तो दो वैलेंसी यहाँ दिख रही है, दो एच मुझे यहाँ लगाने पड़ेंगे। आप देख लीजिए इस तरीके से इसको बनाया जा सकता है। और हम ये देख रहे हैं कि इन दोनों कार्बन एटम का हाइब्रिडेशन स्टेट sp2 है, एग्जिस्ट कर सकता है, it is trigonal planar geometry और ये ब्रिज हेड पोजीशन पर नहीं है, ये बन सकता है। तो ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, चार ऑप्शंस में से कौन से एग्जिस्ट कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, कौन से हाईली अनस्टेबल हैं, इस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो हम आसानी से सॉल्व कर सकते हैं on the basis of Bredt's rule. आप ये चेक कर लीजिए कि हाइब्रिडेशन स्टेट sp2 है तो वो प्लेनर ज्योमेट्री होनी चाहिए, कहाँ कहाँ पॉसिबल है, कहाँ कहाँ नहीं है। ब्रिजहेड पोजीशंस पर प्लेनर ज्योमेट्री पॉसिबल नहीं होती है, लेकिन बाकी सारी कंडीशंस में पॉसिबल होती है। तो हमें इस तरीके से क्वेश्चंस को आंसर करना चाहिए। Okay students, so happy learning, thank you very much, bye bye.